नमस्कार दर्शकों धार्मिक चमतकार में आप सभी का स्वागत हैं आज हमाँ आप सभी को गजराज गोपालदाज जी के कहानी सुनाने वाले हैं और कैसे बना एक हाती भक्त आईए जानते हैं रसिक मुरारी जी एक बहुत बड़े महा भागवत थे बे अपने गुरू स्री स्यामानंत जी महा प्रभु जी की आग्या से संत सेवा में रत रहते थे बहे कभी किसी संत को कटू वचन नहीं कहते थे और किसी पर दोस दर्सन नहीं करते थे एक भक्त ने संत सेवा के लिए रसिक मुरारी जी के गुरू देप के नाम बहुत सारी जमीन कर दी उस खेती से बहुत अन्य पैदा होता था जिससे रोज साधू सेवा होती थी बहां का नबाब बड़े दुष्ट सोभाब का था नबाब ने जब इतनी सारी खेती एक संत के पास देखी तो उसने स्यामान अन्जी की सारी संपतिया फरन कर लेने का आदेश दे दिया खेती कबजे में कर ली गई और आसरम में जो कीमती सामान था वो सब कबजे में लेकर संतों को अपमानित किया गया स्यामानन जी ने उट जमीन को छोड़वाने का बिचारी किया क्योंकि उससे बहुत से संतों का रोज का भंडारा होता था उन्होंने अपने सिस्य रसिक मुरारी जी को पत्र लिक अपने पास बुलाया उन्होंने रसिक मुरारी जी को दुष्ट नवाब के पास जाने और उसे भक्ती का उपदेश करने की आग्या दी और सब बापिस लाने को कहा रसिक मुरारी जी के कुछ सिस्य नवाब की सेवा में मुनसी मुनी मादी पदो पर थे उनको बड़ा भै हुआ कि नवाब उनकी गुरू का फ़ारी अपमान करेगा और हो सकता है उनकी जान पर भी बाद आजाए रसिक मुरारी जी ने कहा कि तुम भैबीत मत हो तुम चिंता मत करो नबाब ने रसिक मुरारी जी के लिए पालकी भेजी ताकि मुनसी जन ये समझे की बड़े सम्मान से बुलाया है पर सब घबड़ा रहे थे कि कुछ बड़ा सरियंत है अन्य था इतना दुष्ट ऐसी स्रद्ध कैसे कर सकता है रसिक मुरारी जी अपने गुरू देप के चर्णों का ध्यान करके पालकी में बैट गए पहले से ऐसी तैयारी की गई थी कि एक हाती को मदीरप और लाकर गुश्द दिलवा दिया गया था पालकी को उसी हाती के सामने छोड़ दिया गया रसिक मुरारी जी नस्दीक गए और हाती पर प्यार से हाथ फिरते हुए कहने लगे किष्णा किष्णा बोलो किष्णा किष्णा बोलो देखो तुम भगवान के अंस हो तमोगुर सुभाब धारन करके तुम हाती के सरीर में हो तुम हाती नहीं हो तुम तो भगवद अंस हो ये क्रोत करना उचित नहीं है इसलिए तामसिक सुभाब छोड़ो किशने किशने बोलो हाती ने घुटने टेक दिये और रसिक मुरारीजी के सामने मस्तक चुका लिया राजा अपने महल के छज्जे से देखने आया था कि कैसे ये मतवाला हाती इस गुरू को मारता है लेकिन जब रसिक मुरारीजी ने उपदेश दिया तो हाती ने घुटने टेक दिये और उनके चर्णों में मस्तक रखकर अस्रू प्रभा करने लगा रसिक मुरारीजी ने अत्यन्ते प्रेम से उसे दुलार किया और उसके हिर्दे में भक्ती प्रदान की उन्होंने ततकाल एक बढ़ी तुलसी की माला उसके गले में बांते हुए उसके कानमे किष्ण नाम सुनाया मानो उन्होंने उसे अपना सिस्य बना लिया हो और कहा सुनो तुम्हारा नामास से गोपाल दास है ये सारा का सारा द्रस्य राजा देख रहे थे वो समझे कि ये तो कोई चमतकारी महत्मा है नबाब से अब रहा नहीं गया वो दोरता हुआ आया और उनके चर्णों में गिर कर कहने लगा मुझे छमा कीजिये मैं संतों का प्रभाब नहीं जानता था मेरे बड़े भाग्योदे हुए क्योंकि आप जैसे महान संत के दर्सन हुए जितनी जमीन जबत की थी भहे तो बापिस करी रहा हूँ कई गाओं की और भी जमीने आपको दे रहा हूँ ये कहते हुए भहे उनके चर्णों में लिपट गया संतों का संग मोक्ष परदान करने वाला होता है तभी उस दुष्ट राजा का ऐसा परिवर्तन हो गया रसिक मुरारी जी की करपा करके गजराज का नाम गोपालदास रखा गया भक्त गोपालदास अब बहे गजराज जैसे गाई के पीछे बच्छरा चलता है ऐसे रसिक मुरारी जी के पीछे पीछे चल पड़ा अब तो आनंद ऐसा हुआ कि संत सेवा होती तो गजराज गोपालदाजी को प्रसाच छूटन मिलती जब भी संतों को देखते तो आगे के पैर मोड खुटनों के बल होकर माठा टेक देते और प्रणाम करते अब जो भी चाबल दाल आदी के बारे में संतों की सेवा के लिए लाने होते वो सेवा गोपालदाज को मिलती सब कुछ गोपालदाज पे लात कर लाया जाता एक बार सभी प्यापारी मिलकर गोपालदाजी के गुरुदेव सरी रसिक मुरारी जी के पास आए और कहा ये गोपालदाजी हमारा माल खा जाते हैं जब एक बोरा लाना है तो ये एक बोरा खा लेते हैं और एक बोरा लात कर ले जाते हैं हमारा तो खाटा हो जाता है गुपलदाजी का ये नियम भी था कि किसी स्थान में यदि विसेस महुस सब भोजवंडारा हो और संतों की पंक्ती हो तो जब सब संत भोजन पाकर उठ जाते थे तब में वहाँ जाते और संतों की चूटन चाड़ते रसिक मुरारी जी ने गजराज जी से कहा देखो तुम अब बेसनब हो तुम्हारे सब आचरंग ठीक है लेकिन एक आचरंग गलत है तुम जो वहाँ लेने जाते हो उतना ही लिया करो तुम दूसरे बोरे का अन्ने क्यों खा जाते हो एक तो बेसनब को बिना भोग लगाई नहीं खाना चाहिए इसलिए तुमको आच से बिना भोग लगाऊ बोजन या अन्ने नहीं खाना और जब तक प्रसाद ना मिले तब तक कुछ मत खाना गोपालदाज जी की समझ में आ गया सीरसिक मुरारी जी ने कहा बेटा जबर जस्ती कुछ भी खाना पाप है एक बेसनप का ऐसा संसकार नहीं होता है किसी के खेत में गए या किसी के दुकान से सामान खा लिया जी की बड़ी रती हो गई थी सब संत इनको खूब दुलार करते और इनको कहीं न कहीं अपने साथ चलने को कहते गजराज गोपालदाज उन्हें सून पर चड़ा पीट पे विठा लेते और इदर उदर गुमा गुमा के संत सेवा का आनंद लेते गोपाल दाज जी संत सेवा का बड़ा चाओ था जैसा संत आदेश करते वो बैसे ही करते कोई संत यदी कहते कि आज ये सबजी पाने का मने तो गोपाल दाज जी तिलक लगा कंठी पहने बाजार जाते तो सब उने जिधर सून से सारा करते वो सबजी पकड़ा देते गोपाल दाज जी ने उसे सून में रख के ले आते खाते नहीं यदि कोई जराब सा आनागानी करता तो हुंकार मार के ऐसा डराते कि वो हाथ जोड कर खड़ा हो जाता और सामान लाके दे देता कभी गोपाल दाज जी संत से खहते मेरे कपड़े फट गए तो गोपाल दाज जी कपड़े की दुकान से वो कपड़े ले आते रसिक मुरारी जी पैसे पहुचा देते गोपाल दाज जी माल लाते सर्दी के समय में गोपाल दाज जी अपने आप किसी कंबल की दुकान में जाकर बंडल का बंडल उठा कर पीट में रख संतों के पास ले आते जब रसिक मुरारी जी को पता चलता तो वो पैसे पहुचा देते संते भी खुब परसाद ले लेते और थोड़ा खा कर बचा हुआ सब गोपाल दाज जी को खिलाते और उन्हें दुलार करते गोपाल दाज जी के साथ भहुत से संतों की टोली थी जिधर जाते उधर लोग दोड़ उर्ते ही चमतकार देखने के लिए एक हाती संत सेवा में रहता है दर्सन के लिए भी लग जाती चारों दिसाओं में आच्चर ये जनक चर्चा चली की एक गजराज वेसणव है जो संत सेवा में रहते हैं बंगाल के सुवेदार को जब पता चला कि ऐसा कोई चमतकारी को राग्यकारी हाती है तो उन्होंने उन्हें पकडवाने के लिए आदमी निरुक्ती किये पर जब भी कोई उनकी नजदीक आता तो गोपाल दाज्जियों उसे अपनी सूर में फसा कर दूर पटक देते और उस बसकती से संपन्य सुवेदार ने बहुत स्वन मुद्राएं प्रसकार में रखकर घोंसरा कर दी कि उस हाती को बंदी बनाकर हमारे पास लाया जाए किसी के दिमाख में आया कि गजराज साधूों को नहीं मारता है तो एक दुष्ट साधू बेस बनाकर गोपाल दाज्जी क ये सामने खुटने टेक दिये उसने ततकाल गोपाल दाज्जी को बंदी बनाबा लिया और उन्हें साथ ले गया जब उन्हें सुविदार जी के पास ले जाया गया तो गोपाल दाज्जी को जल और भोजन आदी अर्पित किया गया पर उन्होंने कुछ नहीं खाया क्यों जाया जाय तो साइद गंगाजल पी ले क्योंकि बो तो भगमान का चर्ण नम रथे अन्यता ऐसे तो इसके प्राण निकल जाएंगे जोही बोलोग उने गंगाजी में ले गए तो गोपालदाज जी जलधारा में खड़े हो गए उन्होंने अपने गुरुदेप का ध्यान कि और उने जोड से पुकारा किष्णा और अपने सरीर का त्याग कर दिया एक भगवत प्राप्त महात्मा की जो गती होती है बैस अदगती गोपालदाज जी की हुई गजराज गोपालदाज जी एक हाती के सरीर में थे पर उनकी निष्ठा इतनी बड़ी थी कि उनके चरित्र हैं जिन में भक्ती की प्रभापस उनों ने बड़े बड़े दुष्टों की बुद्धी बदली भगवान अपने भक्तों की महिमा प्रिकासित करने के लिए ऐसी लीलाए करते रहते हैं इसलिए उपासक को चाहिए कि गुरु चर्ण आसक्त होकर गुरु परदत मं नाम और सेवा में चित ब्रत्ति लगाकर इसी जर्म में भगवत प्राप्ति कर ले यही जीवन का परमलाब है आपको गोपालदाज जी की कहानी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा और अभी तक आपने हमारी चैनल धार्मिक चमतकार को सब्सक्राइब नहीं किया त हन्य बाद